हेलो दोस्तों मैं हूँ चंदन और आप सवी का हमारे चैनल हैल स्रीज पर स्वागत है साथ ही हो आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं क्रिसी इन्पूट अनुदान की इस्थिति फिर्ण्स आप लोग कैसे चेक कर सकते हैं साथ ही हमने अपने पिछले वीडियो में आपको बताया था क्रिसी इन्पूट अनुदान की इस्थिति आप कैसे चेक कर सकते हैं जहांँ पिर हमने जो आवेदन चेक किया था वो आवेदन रिजक्ट हो गया था प्रन्तु फ्रेंस हम आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कैसे फ्रेंस आप लोग क्रिसी इंपूट अनुदान 2019-2020 का सबसेरी रासी चेक कर सकते हैं आपको कितना रुपिया मिला है या फिर आपको कितना रुपीया मिलने वाला है और यदि आपका आवेधर एकसे आप रूब ऋचुका है तो फ्रेंस अब आपके आवेधन में आगे का क्या प्रोसेस होगा और आपके एकआन्ट में यह रासी कप तक कुँड़ को als estas एडिल जान्काड़े देने वाले हैं अधा फ्रेंड्स आप लोगोंसे रिक्वेस्ट है यदि हमारा वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो लाक जरूर कीजिएगा और हमारी चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजिएगा अब friends, सबसे पहले आप लोगों को वतादे, क्रिसी इंपूट और नुदान 2019-2020 के तहत आप लोग बार्ड के लिए आवयदन कर सकते थे, सुखार के लिए आवयदन कर सकते थे अती व्रीस्टी और अल्प व्रीस्टी के लिए आवयदन कर सकते थे और दोस्तों यदि आप अपना आवेधन संख्या भूल गए हैं तो फ्रेंट सर पर्थम आपको आना होगा इसके official site dbt agriculture.bh.gov.in पे उसके बाद फ्रेंट्स यहाँ पे आपको पंजी करन वाले बटन पर किलिक करना है और फ्रेंट्स यहाँ पे पंजी करन जाने वाले बटन पर किलिक करके आप अपना किसान पंजी करन संख्या किसान रेजिस्टेशन संख्या जानकारी कर लेजिए और friends येदि आपको किसान रेजिस्टेशन संख्या मालूम है तो friends यहाँ पर आपको किलिक करना है आविदन की स्तिती या आविदन पिरिंट वाले बटन पर और यहाँ पर किलिक करके आपको यहाँ पर सकेन नंबर क्रिसी इंपूट सब्सीडी 2019-2020 प्रिंट वाले बटन पर किलिक करना है और फ्रेंड्स जैसे ही आप यहाँ पर किलिक कर देते हैं और फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा और फ्रेंड्स यहाँ पर आप अपना किसान पंजीकरन संख्या डालने के बाद सार्च बटन पर किलिक करेंगे तो साथ ही ओ आपने जो आवेदन किया था वो आवेदन यहाँ यहाँ पर मिल जाता है आप फ्रेंड्स यहाँ पर लास्ट में जो रेजिस्टेशन संख्या दिखाए दे रहा है यही फ्रेंड्स आपका आवेदन संख्या है इसे friends आप लोग copy कर लिजेगा और फिर से आईएगा इसी side पे और यहाँ पर आवेजन की स्थिति या आवेजन प्रिंट वाले बटन पर क्लिक कीजेगा और उसके बाद friends यहाँ पर input subsidy 2019-2020 इस्थिति new वाले बटन पर क्लिक कीजेगा तो चलिए friends हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं और friends जैसे ही आप यहाँ पर आने के बाद आपने जो copy किया था जो आवेजन संख्या उसे डालने के बाद सर्च बटन पर क्लिक करेंगे तो साथियो अब आपके पास कुछ इस तरह से open हो जाएगा और friends यहाँ पर हमारा आवेदन का इसीती यहाँ पेश्व हो रहा है और friends यहाँ पर बढ़ रहा है एगरिकल्चर कोडिनेटर के दोरा friends हमारा आवेदन 23 दिसंबर 2019 को accept कर लिया गया है और friends आप लोगों को बता दे जैसे ही आपका आवेदन एगरिकल्चर कोडिनेटर यान friends आपका आवेदन को district लेवल पर भेज दिया जाता है वहाँ पर friends आपको district अगरिकल्चर कोडिनेटर के दोरा आपके आवेदन में जितना भी रूपिया आपको अनुदान के रूप में मिलना है इसके लिए अनुसंसित किया जाता है और उसके बाद friends यहाँ आवेदन आप आपका headquarter के पास जाता है और वहां से friends आपके account में पैसा आता है तो friends जैसा कि आप देख रहे हैं हमारा आवेजन को approve कर लिया गया है और district level पर verification के लिए वेज दिया गया है और friends जैसे ही हमारा आवेजन का verification district level पर हो जाता है तो friends आप दूसरा एस्टेटास ही आप देख सकते हैं और friends यहां पे आप हमारा दूसरा आवेजन का CT check कर सकते हैं और यहां पे friends हमारा status सो हो रहा है ADM के दोड़ा हमारा आवेजन को 31 December 2019 को approve कर लिया गया है और friends हमारे आवेजन में जो लाद है और, आँज दे नारे वा इसे होके देखाए लाद तक यहां पर गुर्वा पे गद में ऑगेयें तो चुमांभी लोगी सुखार या फिर अतिव रिष्टी के लिए आयवेदन किये हैं तो फ्रेंस आप लोग इस प्रकार बढ़े आसानी से अपना एस्टेटस चेक कर सकते हैं और यदि आपका पैसा आया है अथ्वा नहीं आया है या फिर कितना आने वाला है इन सब भी चीजों की इस्तिती फ्रे